Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। ये VIDEO LECTURE में हम आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे कि GPAT 2021 EXAMINATION का जो QUESTION PAPER है वो आप अब चेक कर पाओगे एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, और साथ में जो PROVISIONAL ANSWER KEY है वो भी रिलीज़ हो चुकी है ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो ये आपको चेक कर लेना है 7 तारीख से लेकर 9 तारीख के बीच में। तो 7, 8 और 9 ये 3 दिन के अंदर आपको जो आंसर की है प्रोविजनल और आपका जो QUESTION PAPER के साथ मैच करके वो आप चेक कर सकते हैं कि आपने कितने मार्क्स आ सकते हैं। किसी आंसर के बारे में आपको क्वेरी वगैरह कुछ है तो आंसर की को चैलेंज भी कर सकते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे कि किस तरह से ये प्रोसेस होता है। तो सबसे पहले आपको ये एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो ओपन करनी है कि gpat dot N T A dot N I C dot in. तो उसके ऊपर आप यहाँ पे देख पाओगे कि पब्लिक नोटिस जो है वो आ चुकी है कि display of question paper and challenges of answer key of GPAT 2021 examination. तो ये वाले सर्कुलर के ऊपर आप क्लिक करोगे तो ये पब्लिक नोटिस डाउनलोड हो जाएगी सेवन्थ मार्च 2021 का। ये जो आप देख सकते हैं कि जो सर्कुलर यहाँ पे दिया हुआ है, तो उसके अंदर आप देखोगे तो लिखा है कि display of question paper and challenge of answer key पर GPAT 2021 EXAMINATION. तो ये वाली वेबसाइट जो अभी हमने दिखाई वही को आपको ओपन करना है और 7 तारीख के लेकर 9 तारीख ये 3 दिन ही आप जो है वो चेक कर पाओगे आपका QUESTION PAPER की जो भी आपने रिस्पॉन्सेस वगैरह सबमिट किए थे एंड साथ ही PROVISIONAL ANSWER KEY जो है वो दी गई है। अगर कोई स्टूडेंट को क्वेरी वगैरह है किसी आंसर के ऊपर तो वो आंसर की को क्लेम कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं और उसके लिए उन्होंने फ़ी रखी है रुपीज़ वन थाउजेंड पर क्वेश्चन। कि अगर समझो कि एक क्वेश्चन को आप चैलेंज करते हैं तो वन थाउजेंड रुपीज़, दो क्वेश्चन को चैलेंज करते हैं तो दो हज़ार रुपये होगा। तो ईच की challenge including the bank charges यहाँ पे ऑलरेडी लिखा है कि processing fee for each key challenge और ये रहेगा वन थाउजेंड रुपीज़, जिसका पेमेंट आप ऑनलाइन कर सकते हैं कि जैसे आप जीपेट की फ़ी भरते थे debit card, credit card, net banking सभी तरीके से। तो procedure for challenging the answer key वो भी सर्कुलर में दिया हुआ है कि सबसे पहले click the challenges regarding answer key, log in into your application number, date of birth and enter the security pin. मतलब कि जैसे आप यहाँ पे लॉग इन कर सकते हैं कि display of question paper and answer key, तो उसके बाद यहाँ पे जो टैब खुल रहा है कि through application number and date of birth, तो आपका एप्लीकेशन नंबर आप डालोगे, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालोगे तो QUESTION PAPER आपका ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से पहले देखो ये QUESTION PAPER ओपन होगा और साथ में आंसर की वाला इस तरह से खुल जाएगा आपका।
कि एप्लीकेशन नंबर आपका होगा, कैंडिडेट रोल नंबर, और जो भी क्वेश्चन पे ऊपर आपको जो है वो क्वेरी है, चैलेंज करना है, तो यहाँ पे लिखा है कि ऑप्शन आईडी जो क्लेम कर सकते हैं। और उसमें लास्ट में आप देखोगे तो सेव your claim करके ऑप्शन आएगा और उसके बाद आगे पेमेंट के प्रोसीजर्स करके आप जो है वो आंसर की को क्लेम कर पाओगे। तो ये है detail about the answer key कि देखो पूरा QUESTION PAPER भी आ चुका है GPAT 2021 का, टोटल 125 क्वेश्चंस के साथ कि जो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो अपना QUESTION PAPER डाउनलोड कर सकते हैं, कौन से रिस्पॉन्सेज आपने सबमिट किए थे वो भी लिखा है कि लाइक कि ये है कि स्टेटस आंसर, क्वेश्चन आईडी ये वाला है, और आपने कौन सा ऑप्शन चूज़ किया था, ऑप्शन वन, तो यहाँ पे ऑप्शन वन है। फिर यही क्वेश्चन के आईडी के अकॉर्डिंग टू आप ये क्वेश्चन चैलेंज के लिए जो पूरी PROVISIONAL ANSWER KEY दी है उसके अकॉर्डिंग टू मैच करके अपने जो मार्क्स है वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने मार्क्स वगैरह होते हैं आपके GPAT 2021 EXAM के लिए। तो आप चेक कर सकते हैं। तो ये था expert information by Amar sir. और जो कट ऑफ की बात करें तो जो पेपर हमने देखा उसमें इसी तरह से क्वेश्चन थे, और कट ऑफ हम देखें तो expected cut off general category का हो सकता है 165 से लेकर 175, ओबीसी का हो सकता है 130 से 140, एससी 100 से 110, एसटी के लिए 90 से 100 और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 110 से लेकर 120 तक कट ऑफ जो है वो हो सकती है इस बार GPAT 2021 EXAMINATION की। तो जो रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स जो है वो आ चुके हैं, तो ज़रूर से आप चेक कर लीजिए ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। स्कॉलरशिप की बात करें तो सेम लाइक that बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ सभी जीपैट क्वालिफाइड स्टूडेंट्स को मिलेगा। So good luck and all the best and check the answer key and must comment your score in a comment box, so हम एजम्पशंस लगा सके कि कट ऑफ वगैरह और क्या हो सकता है, आप क्वालिफाई हो सकते हैं या नहीं। So good luck and all the best.